श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम सबको पता है कि तेरह अक्टूबर और चौदह अक्टूबर को pampakusha ekadashi का बहुत ही प्यारा सा दिन है। पूरी फैमिली की, परिवार की खुशियां चाहते हो अगर आप ना, तो आज रात में तुलसी पत्ते के साथ में सभी लोगों को एक दीपक जलाना होगा, जिससे आप इस एकादशी पे उपाय करोगे और अगली जो भी एकादशी आएगी उसमें आपको फर्क देखने को मिलेगा अपने परिवार में, जो कि पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे से बताऊंगा। स्पेशल सा प्यारा सा उपाय है अपने लिए, अपने परिवार के लिए। आप सभी को इस उपाय को जरूर करना, ठीक है ना। देखो, सबसे पहले आपको नियम बता देते हैं कि आपको ये उपाय करना कब है। देखो, कुछ लोग मान रहे हैं कि तेरह तारीख को एकादशी है, कुछ लोग मान रहे हैं चौदह तारीख को एकादशी है। आपके यहाँ जितने दिन माना जाता होगा आप उस अकॉर्डिंग उपाय को करेंगे। साथ ही साथ एक चीज और बता दूं, इस उपाय को करने के लिए आपको किसी भी तुलसी माता के पत्ते को या फिर किसी भी वृक्ष के एक भी पत्ते को अपने हाथों से तोड़ना नहीं है। इस चीज का विशेष ध्यान दीजिएगा, ठीक है ना। चलो अब समझते हैं इस उपाय को। स्क्रीन पे आप सभी को तुलसी माता का पौधा दिख रहा है। आपको एक पत्ता लेना है तुलसी माता का जो यहां नीचे कहीं पे गिरा हुआ हो, ठीक है ना। पत्ते को तोड़ेंगे नहीं। फॉर एग्जाम्पल, उदाहरण के तौर पे मान लीजिए कि ये पत्ता आपने तुलसी माता का ऐसे तोड़ लिया। आपके पास में होना चाहिए थोड़ी सी हल्दी, है ना। हल्दी से मात्र एक बूंद ऐसे करके एक बिंदी आपको लगानी है तुलसी माता के पत्ते के ऊपर। और जब बिंदी लगाओगे तो किसका स्मरण करोगे? ओम नमो भगवते वासुदेवाय। फिर से बोल रहा हूं, एक बार नाम को नोट करेंगे, ओम नमो भगवते वासुदेवाय के नाम से आपको क्या करना है, इस प्रकार से करना होगा। उसके बाद में आपको क्या करना है, दीपक लेना है इस तरीके से। अब एक दिया लेंगे और वो दीपक मिट्टी का होना चाहिए, इस चीज का भी विशेष ध्यान दीजिएगा। हमें यह दीपक तुलसी माता के पौधे के पास में लगाना है। और मैंने आपको एक बार नहीं हजारों बार समझा रखा है कि जब भी हम तुलसी माता के पास में दीपक को लगाते हैं, प्रज्वलित करते हैं, तो बत्ती कौन सी होनी चाहिए, हमेशा गोल बत्ती का दिया होना चाहिए, ठीक। तो क्या करना है, जो आपने तुलसी माता के पत्ते के ऊपर हल्दी लगाई है उसको रख देना और उसी हल्दी लगे हुए पत्ते के ठीक बगल में उस दीपक को आपको वहां पे रख करके और गोल बत्ती का जो दिया होगा उसको प्रज्वलित करना है, उसको जलाना है। जब आप जला रहे होंगे तो भी आपको किसका स्मरण करना है, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। साथ ही साथ दीपक के नीचे क्या रखेंगे, या तो चावल का दाना रख दो या फिर कोई सा भी अनाज का दाना रख करके दीपक को जला देना। यकीन मानिए, अगर अपने परिवार की, फैमिली की तरक्की के लिए, उनकी उन्नति के लिए आप इस उपाय को कर रहे हैं तो बरसों पुरानी जो आपकी मनोकामना होगी वो तो पूरी होगी, साथ ही साथ पूरी फैमिली, पूरा परिवार आपका खुश रहेगा। एक छोटा सा बात और बता दूं कि जो आपने तुलसी माता के पत्ते के ऊपर बिंदी लगाई थी हल्दी की, उसे उठा करके तुलसी माता की जड़ में समर्पित कर देंगे। एक नियम को और फॉलो करेंगे।
एकादशी के दिन तुलसी माता की आप परिक्रमा कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। तुलसी माता के पास में आप दीपक लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बट तुलसी माता के पौधे के अंदर आपको जल नहीं डालना चाहिए, इसका हमें दोष लगता है, तो इस चीज का ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। चलो, तो पहले उपाय की बात हमने यहाँ पे कर ली है। आगे बढ़ते हैं इस वीडियो के हम लोग अपने दूसरे उपाय की तरफ। और ये जो दूसरा उपाय है आपको दो काम में आएगा, है ना। जो पहला काम है वो काम ये होगा कि आपकी मान लेते हैं कि जो आंखें हैं ना वो वीक हैं, कमजोर हैं, और उनके लिए उपाय कर सकते हो। साथ ही साथ मान लो कि आपकी याददाश्त वीक है, कोई सामान कहीं रख दिया, भूल गए, थोड़ी देर के बाद याद आया अच्छा यहाँ रखे थे, फिर याद आया कि कहाँ रखे थे। मतलब याददाश्त अगर आपकी वीक है, कमजोर है, चाहे आपकी हो, बच्चों की हो, हस्बैंड की हो, वाइफ की हो, किसी की भी हो, इस उपाय को करेंगे, ठीक है ना। इस उपाय के लिए आपके पास में दो ऑप्शन होते हैं। दोनों ऑप्शन में सबसे पहला तो ये है कि आपको अगर तुलसी माता की लकड़ी कहीं पे यहाँ नीचे गिरी हुई मिल जाए, कोई भी एक लकड़ी छोटी सी उठा लेना, और यह उपाय आज रात में करना है, दिन में नहीं कर सकते, ठीक है ना। उठा लिया एक लकड़ी। अब अगर आपके पास में लकड़ी ना हो तो आपके घर में कोई भी एक रुद्राक्ष हो तो उसको ले सकते हो, ठीक है ना। ध्यान रखिएगा, रुद्राक्ष चाहे कितने भी मुखी का हो सकता है, दो चार पांच दस, जितने भी मुखी का है, कोई भी एक रुद्राक्ष ले लो। चाहे आपने रुद्राक्ष लिया हो या फिर आपने तुलसी माता की लकड़ी लिया हो, आप ऐसे स्थान पे जाएंगे जहां से चंद्र देवता के आपको दर्शन हो रहे हो, ठीक है ना। वहां पे जाना, चाहे अपने घर की छत पे या फिर जहां पे, आप वहां जाके ऐसे खड़े होना, ठीक है ना। खड़े होकर के अपने हाथों में तुलसी माता की डंडी को लेकर के या फिर अपने हाथों में रुद्राक्ष को लेकर के, और रुद्राक्ष के अंदर का जो छिद्र होता है उस छिद्र से अगर आप दर्शन कर लेते हैं मात्र एकादशी के दिन चंद्र देवता के, तो इससे क्या होता है, जो हमारी आंखें होती हैं वो स्ट्रांग होती हैं, जो हमारी याददाश्त होती हैं वो भी स्ट्रांग होती हैं, मजबूत होती हैं। इस उपाय को करने की दो तिथियां होती हैं। पहली तिथि तो होती है पूर्णिमा तिथि और दूसरी तिथि pampakusha ekadashi के दिन भी आपको क्या करना चाहिए, इस तरीके से चंद्र देवता के दर्शन को करके और वहां पे आपको देखना चाहिए। कुछ लोगों के यहाँ चंद्र देवता दिखाई देंगे बादल वगैरह की वजह से, अगर दिखाई देते हैं तो उपाय कर लेना, नहीं दिखाई देते तो कोई इशू नहीं है, ठीक है ना। समझ रहे हो मेरी बात को? तो करके जरूर देखना है। जिस भी इंसान के आपके घर में आंखों की रोशनी वीक होगी या फिर जो भी दिक्कतें हों याददाश्त को लेकर के, इस उपाय को जरूर करना, ठीक है ना। और हाँ, अगर आपके पास में रुद्राक्ष नहीं है तो आपको पता है कि तेरह अक्टूबर रात बारह बजे तक मेरा एक ऑफर चल रहा है कि अगर आप मुझसे सात मुखी रुद्राक्ष या नौ मुखी रुद्राक्ष या छह मुखी रुद्राक्ष, इन तीनों में से कोई भी एक रुद्राक्ष लेते हो तो इसके साथ मैं आपको पांच मुखी रुद्राक्ष फ्री दूंगा। स्क्रीन पे जो आपको कमल गट्टे की माला दिख रही है, इस माला को मैं आपको फ्री दूंगा, प्लस महादेव को जो सबसे प्रिय होता है उनका सफेद भस्म, वो मैं आपको फ्री दूंगा। तो अगर चाहिए मुझे मैसेज कर सकते हैं nine double zero five six four three three four five. सिर्फ चौबीस घंटे का समय आपके पास में है, फिर आपके लिए ये ऑफर खत्म हो जाएगा। तो जल्दी देर नहीं करनी है, जल्दी से मैसेज करिएगा। अब बात करते हैं इस तीसरे उपाय की।
देखो, जैसे ही आपने कमल गट्टा यहाँ पे देखा, आपके माइंड में एक ही सवाल आया होगा, भैया क्या ये उपाय धन संपदा का है? तो इसका जवाब है हाँ। अगर आपके घर में माँ लक्ष्मी का वास नहीं है, पैसों को लेके बहुत चिंतित हो, परेशान रहते हो, तो इस उपाय को करेंगे। मात्र एक कमल गट्टा, यहाँ पे तो पूरी माला दिख रही है, पूरी माला नहीं लेनी इस उपाय में, है ना। आपको मात्र एक कमल गट्टा लेना, उस एक कमल गट्टे को एक छोटी सी कटोरी लेना, उस कटोरी के अंदर क्या करोगे, उस कमल गट्टे को रख देना, ठीक है ना। रखने के बाद में एक चुटकी हल्दी लेना और उस एक चुटकी हल्दी को आपको क्या करना है, इसी कमल गट्टे के ऊपर गिरा देना। जब हल्दी गिरा रहे हो तो ओम नमो भगवते वासुदेवाय का ध्यान करेंगे। साथ ही साथ आप अपने हाथों में क्या करोगे, जल लेना, पानी लेना और उस जल को पांच बार इस कमल गट्टे के ऊपर ओम नमो भगवते वासुदेवाय का ध्यान करते आपको गिराना होगा। ध्यान रखिएगा, डायरेक्ट जल को कमल गट्टे के ऊपर नहीं गिराना है, आपको पहले उस जल को अपने राइट हैंड में, दाहिने हाथ में गिराना है और फिर उस जल को इस कमल गट्टे के ऊपर गिराना, ठीक है ना। पांच बार जल गिराएंगे, पांच बार आपको ओम नमो भगवते वासुदेवाय का ध्यान करना है। इस कटोरी को उठाना, आप अपने घर में जहां पे भी पूजा पाठ करते हो उस स्थान पर भगवान विष्णु के पास में, भगवान हरि के पास में रख देना। अगर उनकी फोटो मूर्ति प्रतिमा नहीं है तो आपके घर में तुलसी माता का पौधा होगा, उनके पास में रख देना। अगले दिन जब आप सुबह सो करके उठना, सोमवार मंगलवार को, तो आपको क्या करना है, पीपल पेड़ के नीचे जाना है और उन पूरे के पूरे चीजों को पीपल वृक्ष के नीचे डाल देना है। इससे क्या होता है, जिन भी कारण से हमारे घर में धन की कमी होती है, मां लक्ष्मी का वास हमारे घर में नहीं होता, तो वो होना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है ना। हम लोगों ने यहाँ पे तीन उपाय की बात कर ली, एक आखिरी उपाय की हम लोग बात करने जा रहे हैं जो कि आपको मात्र करना है काले तिल के साथ में। लेकिन कैसे करना है, जल्दी से कर दीजिए वीडियो को लाइक, और जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से करिएगा चैनल को सब्सक्राइब, ठीक है ना। चलो भाई स्टार्ट करते हैं वीडियो को। बहुत स्पेशल सा उपाय है, आखिरी उपाय ये। जैसे मान लीजिए कि आपकी कोई भी ऐसी इच्छा है, कामना है जो अधूरी रह जा रही है, पूरी नहीं हो पा रही है, तो आप इस उपाय को करेंगे। इसके लिए आपको इकतीस काले तिल लेने हैं, इकतीस गिन करके इकतीस काले तिल को लेना। साथ ही साथ आपको फिर इस प्रकार लेना होगा तांबे का लोटा और उस तांबे के लोटे में जल भरना। जल के ही अंदर जो आपने इकतीस काले तिल को लिया है उसको डाल देना और इसको लेके आपके घर में जो महादेव का शिवलिंग हो वहां पे लेकर के जाना। जो पांच स्थान पूज्य गुरु जी की कथा में बार बार बताए जाते हैं उस स्थान पे आपको समर्पित करना है थोड़ा थोड़ा जल, है ना। कौन कौन सा जगह है? सबसे पहले विघ्नहर्ता भगवान गणेश का स्थान, दूसरा भगवान कार्तिकेय का स्थान, तीसरा माता अशोक सुंदरी का, चौथा माता के हस्त कमल पे, और लास्ट में जितना भी कलश में जल है पूरा का पूरा महादेव के शिवलिंग के ऊपर समर्पित कर देना। जो भी व्यक्ति एकादशी के दिन इकतीस काले तिल को डाल करके महादेव के शिवलिंग के ऊपर पांच स्थान पे समर्पित कर देता है, उनकी बरसों पुरानी जो मनोकामना होती है, जो विशेष होती हैं, वो बहुत जल्दी पूरी होती हैं। तो भूलना नहीं किसी को, हर इंसान को इस उपाय को ज़रूर करना है। तो मैंने कोशिश की आप सभी को अच्छा समझाने की। आप इस उपाय को तेरह अक्टूबर को भी कर सकते हैं और चौदह अक्टूबर को भी कर सकते हैं, आपके यहाँ जब भी एकादशी मनाया जाए या फिर व्रत रहा जाए। बाकी आपको कुछ चाहिए तो मैंने नंबर आपको दे ही दिया है। ऑफर आज तक ही सिर्फ है चौबीस घंटे के लिए, तो आप सभी को जरूर मंगाना चाहिए। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, कुछ पूछना है नहीं समझ में आया नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और मेरे जितने भी भाई बहन आवाज़ मेरी पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।